कल मत्से विभाग चमबा के ADF भूपिंदर सिंग के द्वारा अपनी पूरी टीम के साथ कुमलाडी मेले में शाम के करीब 6 बजे दविश दी जिस दोरान उन्होंने तीन मचली वालों को कच्ची मचली बेचते हुए रंगे हातों पकड़ लिया और उनकी मचली को पकड़ कर उनको जुर्माना लगा कर छोड़ दिया और उसके बाद मत्से विभाग के अधिकारियो के द्वारा उन मचलीओं को उसी समय लोगों को आउक्षन कर बेच दिया गया गौरतलब है कि 15 जून से 15 अगस तक मचलीओं को मानने में पूरी तरह से पाबंदी है क्योंकि इस समय मचलीओं के प्रजन का समय होता है जब इस बाबत मत्से विभाग चमबा के ADF भूपिंदर सिंग से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि यदि 15 अगस तक कोई भी गैर कानूनी रूप से मचलीओं बेचता हुआ पाया जाता है तो उनके उपर सक्त से सक्त कारवाई की जाएगी और इसमें सजा का भी प्रा जो आप लोग ने फिसस पगड़े पंजाब बालों से पंजाब किए तो यहां पर किसको आप लोग ने वो खर जाती है उनको उनको मचली यह को किसो कब एगाया जो उनसे जो और मचली कंफिकेटी नगी वह होवएं कि जो लोग जो इंट्रस्टराई था उनको ऑपिस अ प्रतीम करिंगे करे दो दो कि भी भीम करूँ ये करिया।